नमस्कार, आपका स्वागत है। फाल्गुन माह की शुरुआत होते ही होली के उत्सव की तैयारियां शुरू हो जाती है। हिंदू धर्म में फाल्गुन मास के दरमियान कोई भी शुभ कार्य जैसे मुहूर्त, मुंडन, गृह प्रवेश, शुभ यज्ञ जैसे कार्य नहीं किए जाते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है इस माह में भद्रकाल का समय चल रहा होता है। भद्रकाल का अर्थ है भद्रा देवी जो शनि महाराज की बहन है और सूर्यदेव की पुत्री है। उनका स्वभाव भी शनि महाराज की तरह ही अति कठोर माना गया है। उनके काल चक्र के समय कोई भी शुभ कार्य को करना लाभदायी नहीं माना जाता है। Holika dahan के पश्चात सारे शुभ मुहूर्त प्रारंभ हो जाते हैं। रंगों को खेलकर एक नए कल की शुरुआत का उत्सव मनाया जाता है। इस वर्ष पंचांग के अनुसार Holika dahan 17 मार्च गुरुवार के दिन मनाया जाएगा। इस दिन पूर्णिमा की तिथि है और Holika dahan का मुहूर्त रात नौ बजकर छह मिनट से रात्रि दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। पंचांग के अनुसार 18 मार्च शुक्रवार को फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि में रंगों की होली खेली जाएगी। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसे उपाय लेकर आए हैं जिनसे आपके जीवन में जो समस्याएं चल रही है वह समाप्त हो जाएगी। ये उपाय आपकी आर्थिक स्थिति को और भी अधिक मजबूत बनाएंगे और धन प्राप्ति के कई महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होंगे। तो चलिए जान लेते हैं Holika dahan के दिन हमें कौन से उपाय करने चाहिए। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर करें। पहली बात, यदि बहुत समय से आपके जीवन में कई सारे कष्ट आ रहे हैं और समस्याएं दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है तो Holika dahan के दिन घर के सभी सदस्यों के साथ मिलकर होली की पवित्र अग्नि में देसी घी, दो लौंग, पताशा, कुमकुम और अग्नि के 11 परिक्रमा करते हुए उसमें सूखे नारियल को चढ़ा दे। आप खुद देखेंगे आपके कष्ट धीरे धीरे समाप्त होने लगेंगे। ध्यान रखिए कि घर के सारे सदस्य मिलकर होलिका माता की आराधना करें, इससे लाभदायी फल प्राप्त होगा। दूसरा उपाय, इस माह में सबसे ज्यादा काले टोटके कर्म कांड किए जाते हैं। अगर आपको भी ऐसा लग रहा हो कि आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है या किसी ने आप पर कोई टोटका कर रखा है या आपके कार्यों में रुकावटें आ रही है, तो Holika dahan के दिन सुबह से ही अपने जेब में या अपने पास काले तिल काले कपड़े में बांध कर रख ले और रात को Holika dahan की पूजा के समय उस पोटली को अग्नि में डाल दे। इससे आप पर किए गए टोटके का असर नष्ट हो जाएगा और कोई भी काली नजर आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। तीसरा उपाय, आपके शत्रु सदैव आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार की कठिनाइयां उत्पन्न करते रहते हैं या किसी बुरी नजर के चलते आप स्वस्थ नहीं रह पाते हैं या लंबे समय से आपकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको करना यह है कि Holika dahan की पूजा के समय आपको गोमती चक्र लाकर उसके साथ Holika dahan की अग्नि के सात चक्कर लगाने हैं और पूजा के बाद आपको ये गोमती चक्र अग्नि में डाल देना है। इससे आप पर लगी बुरी नजर, शत्रु का भय और स्वास्थ्य संबंधी सारी समस्याएं समाप्त होने लग जाएंगी। चौथा उपाय, अगर आपके व्यापार में कई सारी समस्याएं उत्पन्न हो रही है, धन आपके पास नहीं टिकता और घर में सदैव क्लेश का माहौल बना रहता है, तो आप ये उपाय अवश्य करें। आप Holika dahan के पूजन के बाद उसकी थोड़ी सी राख अपने घर ले आए या अपने व्यापार की जगह पर इसको थोड़े से नमक के साथ किसी कपड़े में बांधकर रख ले और यदि घर में रखना चाहते हैं तो एक गमले में तुलसी के पौधे की मिट्टी में मिला ले और रोज इसके सामने दिया अवश्य जलाए। इससे घर पर और घर के सदस्यों पर काली नजर और टोटकों का प्रभाव कम हो जाता है और तो और व्यापार में आ रही समस्याएं भी समाप्त होने लगती है। यदि आपको भूत प्रेत या किसी भी तरह का भय सदैव डराता है तो Holika dahan के दिन बजरंग बाण का पाठ अवश्य करें और इसे 40 दिन तक करने से आपके सारे भय खत्म हो जाएंगे। उम्मीद है आपको ये उपाय अवश्य लाभकारी साबित होंगे। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।